इंटरनेट पर बैठकर वीडियोस देखना तब तक मजेदार है जब तक कि आपके सामने एक ऐसी अजीब सी वीडियो ना आ जाए जिसको देखकर आपका दिमाग खराब हो जाए और जो आपके दिमाग से फिर निकल ना पाए। मैं किसी मजाक या फिर किसी जानवर की क्यूट वीडियोस की बात नहीं कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं ऐसी वीडियोस की जो कि इंटरनेट पर पता नहीं क्यों डाली गई हैं और जिनके बारे में किसी को नहीं मालूम कि वो वीडियोस असल में डाली किसने हैं। तो जरा तैयार हो जाइए ऐसी ही अजीबोगरीब वीडियोस को देखने के लिए जिनका कि कोई सर पैर ही नहीं है। ब्लैक रूम सोप एवीआई पहले 2008 में अपलोड की गई blank room soap dot AVI video एकदम से पूरी दुनिया में वायरल हो गई थी। इस वीडियो में दिख रहा है कि कैसे एक इंसान जिसकी आंखों को सेंसर किया गया है बैठकर एक बहुत ही बड़ी चम्मच से सूप पी रहा है और कैसे धीरे धीरे से उसके पास एक बहुत बड़ा कॉस्ट्यूम पहना हुआ इंसान आ जाता है। इस कॉस्ट्यूम वाले को देखकर सूप पी रहा इंसान एकदम से रोने लग जाता है। इतने में ही एक और सेम कॉस्ट्यूम में दूसरा इंसान आ जाता है, लेकिन वो सूप पी रहा इंसान रोना बंद नहीं करता। इंटरनेट चलाने वाले लोगों ने इस चीज के बारे में थोड़ी बहुत जांच पड़ताल भी की और फिर उनको बाद में याद आया कि शायद ये कॉस्ट्यूम एक कैरेक्टर डियो रे रे की है जिसको कि रेमंड पर्सी ने बनाया था। रेमंड पर्सी वॉल्ट डिज्नी पर काम करने वाला एक आर्टिस्ट और वॉइस एक्टर है। बाद में पता चला कि रेमंड पर्सी कई सालों तक लोगों को हंसाने के लिए लॉस एंजलिस में अपने इन कैरेक्टर्स की नकल करता था, लेकिन एक रात अचानक से किसी ने शो के बाद उसकी कॉस्ट्यूम चुरा ली थी। कुछ ही हफ्तों के बाद पर्सी को एक ईमेल आई जिसके अंदर की ये ब्लैंक रूम सोप वीडियो भी थी। वो हैरान हो गया और उसने ये वीडियो अपने दोस्त के साथ शेयर करने के लिए यूट्यूब पर डाल दिया, जिसकी वजह से ये वायरल हो गई। किसी को भी ये पता नहीं था कि इस वीडियो में बैठे हुए इंसान के साथ आखिर क्या हुआ था। कई लोगों का तो ये भी मानना है कि शायद पर्सी ने मशहूर होने के लिए चीज़ खुद ही की थी, लेकिन मैं चीज़ तो दावे से कह सकता हूँ कि मैं कभी भी रे रे के साथ कमरे में बंद होने का सोच भी नहीं सकता और ये सूप तो मैं जिंदगी में ना पीऊं। पेटस्कोप 2017 में यूट्यूब पर एक चैनल बनाया गया था जिसका नाम था पेटस्कोप, जो कि चलो खेलते हैं के नाम से एक अजीब सी वीडियो गेम की वीडियोस डालता था। इस गेम को खेलने वाला इंसान पॉल देखने वाले लोगों को एक ऐसी गेम दिखाता है जो कि शायद कभी 90s की सस्ती सी कोई प्लेस्टेशन की गेम थी। यहां तक कि इस गेम के नीचे इसको बनाने वाली प्रोडक्शन कंपनी का नाम भी लिखा हुआ था जो कि था गैरेलिना। लेकिन सबको इस प्रोडक्शन कंपनी के नाम को दिखाने के बावजूद आज तक किसी को भी ऐसी कोई कंपनी का पता नहीं चला। इसके बाद पता चला कि लोगों ने इसीलिए आज तक इस गेम के बारे में कभी नहीं सुना क्योंकि ये गेम कभी असलियत में बना ही नहीं था। जैसे जैसे पॉल इस गेम में आगे बढ़ता है और पहेलियां सुलझाता है, उसको वैसे वैसे पता चलता जाता है कि किस तरह से ये गेम उसकी असल जिंदगी से मिलती जुलती है।
इसके साथ ही इस गेम के अंदर कैंडांस न्यू मेकर की मौत के बारे में भी बताया गया है, जो कि एक 10 साल की बच्ची थी जिसका खून 2000 में हुआ था, क्योंकि वो बेचारी रिबर्थिंग का शिकार हो गई थी। 2019 में एक ट्विटर अकाउंट जिसका नाम था प्रेस डेज, उसने ये दावा किया कि ये सारी वीडियोस उसी ने बनाकर डाली थी और इस चीज़ को प्रूव करने के लिए उसने एक डिस्क्रिप्शन भी लिखा। हालांकि अब लोगों को ये पता चल चुका था कि आखिर वीडियोस बनाई किसने, लेकिन इन वीडियोस को बनाने के पीछे का असल मकसद आज तक किसी को नहीं समझ आया। उसने बस लोगों को इतना बताया कि उसको ये मजेदार लग रहा था, इसलिए उसने ये बना दिया। अगर कुछ और नहीं तो उसका ये बोलना ही उसके लिए सिर्फ मजे के लिए बनाई गई है, ये चीज़ों को और ज़्यादा स्ट्रेंज कर देता है। अनफेवरेबल सेमी सर्कल एक ऐसे यूट्यूब चैनल का नाम है जो कि 2015 में लाइव किया गया था। ये चैनल अपनी वीडियोस की वजह से मशहूर हुआ। इन वीडियोस में अक्सर एक अजीब सी आवाज़ सुनाई देती थी और साथ में छोटी-छोटी फ्लैश लाइट दिखाई देती थी। इनमें से कई वीडियो सिर्फ कुछ ही सेकंड की थी, जबकि कई 11 घंटे लंबी भी थीं। इन सब का नाम कुछ अजीब से 6 नंबरों को मिलाकर रखा गया था और साथ में एक सेजिटेरियस का चिन्ह भी था। 2015 से लेकर 2017 तक इस चैनल ने लगभग ऐसी 10,000 वीडियोस अपलोड की थीं, लेकिन एकदम से 2017 में अकाउंट डीएक्टिवेट हो गया और फिर कुछ ही समय बाद फिर से रिएक्टिव हुआ। लेकिन इस बार इनकी पूरी लाइब्रेरी खाली थी। इस बात को अब कुल 5 साल हो चुके हैं, लेकिन फिर भी यूट्यूब चलाने वाले लोग अभी भी इस पहेली को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं। क्या ये कोई कला थी, कोई मजाक था या कुछ और? इस चीज के बारे में अभी तक किसी को कुछ भी पता नहीं चल सका है। मैक्स हेडरूम 1987 नवंबर की शाम को डॉक्टर हू के शो के दौरान शिकागो इलिनॉइस के सारे टेलीविजन्स एकदम से मास्क पहने हुए इंसान के द्वारा हाईजैक हो गए। मास्क और किसी और का नहीं बल्कि खुद मैक्स हेडरूम का था, जो कि एक ब्रिटिश साइबरपंक टीवी मूवी का एक एआई कैरेक्टर था। लेकिन जिस मैक्स को दुनिया जानती थी, ये हाईजैकर उससे बिल्कुल अलग था। ये हाईजैक कुछ लगभग 2 मिनट तक का था, जिस दौरान इस नकली मैक्स ने कुछ उल्टा सीधा बोलना शुरू कर दिया और बोलने के बाद इसने अपनी पैंट उतार दी और सबके सामने एक लड़की से अपने पिछवाड़े पर मार खाता रहा। इस चीज़ को देखने के बाद सबके दिमाग में बहुत अजीब अजीब सी चीज़ें चल रही थी, लेकिन ये वीडियो लाइव थी या फिर सिर्फ एक रिकॉर्डिंग थी, ये किसी को नहीं मालूम। आज तक ये हरकत करने वाले लोगों को कोई पकड़ नहीं पाया और शायद इसके बाद लोगों ने डॉक्टर हू को बहुत ज़्यादा मज़े से देखा होगा। मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ। चलिए ज़रा साल 2009 की बात करते हैं, जब पहली बार बिटकॉइन आया था। यही वो साल है जब माइकल जैक्सन की मौत हुई थी और जब हम सबने मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ की वीडियो देखी थी। ये फीमेल एंड्रॉयड की एक डरावनी सी ट्यून पर गाते और नाचते हुए घर पर बनाई हुई वीडियो है। इस वीडियो के बीच में एक और अजीब सी वीडियो भी है, जिसके वहां होने के पीछे का कारण किसी को नहीं मालूम। और फिर जैसे ये वीडियो शुरू हुई थी वैसे ही खत्म हो जाती है। ये वीडियो सबसे पहले क्रीपी ब्लॉग ने पोस्ट की थी और ये उनके चैनल पर डाली गई इकलौती वीडियो थी। चीजें इसके बाद और भी ज्यादा अजीब तब हुई जब लोगों ने इसकी डिस्क्रिप्शन पढ़ी, जिसके अंदर ग्रीक मिथ पिग्मेलियन के बारे में लिखा हुआ था, जो कि एक कारीगर था जिसने एक परफेक्ट औरत को बनाने की ठानी थी। इस मिस्ट्री के 9 साल के बाद एक यूट्यूब यूजर यिड्स ने उसके बारे में काफी जांच पड़ताल की और किसी तरह से इस पूरी वीडियो को ढूंढ निकाला। जांच के बाद पता चला कि ये वीडियो किसी जॉन बर्गरॉन नाम के इंसान ने बनाई थी, जिसने कि एक नाइन्टीज़ के ज़माने जैसी दिखने वाली एक डरावनी वेबसाइट भी बनाई थी। इस एंड्रॉयड जिसका नाम तारा था उसको एंड्रॉयड इंडस्ट्री में लॉन्च करने के लिए बनाया गया था। हालांकि इससे हमें कुछ नहीं पता चलता कि इस वीडियो के नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन का, इस गाने के पीछे का और पेड़ों की वीडियो का क्या मतलब था। लेकिन भले ही इस वीडियो का नाम जो भी था, मुझे तो इसको देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं महसूस हुआ भाई। एस एन सी एच 2015 में एक चैनल जिसका नाम एस एन सी एच था एकदम से यूट्यूब पर बनाया गया था, जिसमें कि एक बकवास सी 10 सेकंड की प्लेलिस्ट बिना किसी डिस्क्रिप्शन के डाल दी गई थी। इसमें हमें तीन जवान लड़के घूमते हुए और मजे करते हुए नजर आ रहे हैं,
My camera's like, what the dude? Holy.
लेकिन जल्दी ही ये मजे एक भूतिया चीज में बदल जाते हैं। हर क्लिप एक अजीब कहानी दिखाती है जिसके अंदर ये लड़के एक घर में एक कमरे की जांच कर रहे होते हैं,
What the dude? I don't, I don't, dude, I have no idea.
लेकिन वहां उन्हें एक बेबी मॉनिटर मिलता है।
Charlie, Charlie, are you there?
तीनों लोगों में से ये मॉनिटर सिर्फ एक ही इंसान को देखकर रिएक्ट करता है और वो इसको हंसी मजाक में टालकर इसके साथ खेलने लग जाते हैं। लेकिन इस प्लेलिस्ट के आखिरी वीडियो में दिखाया गया है
No, it's completely black.
कि वीडियो बनाने वाले इंसान ने एकदम से एक अजीब सी चीज को हिलते हुए वीडियो में कैप्चर कर लिया था। एक साल बाद उन्हीं तीन लोगों के साथ उसी तरीके से बनाई गई एक और सीरीज डाली गई, जहां पर वो वीडियो गेम्स और अपने कुत्ते के साथ खेलते हुए नजर आ रहे हैं। एकदम से मजे करते हुए इन लड़कों को एक बहुत तेज और अजीब सी आवाज सुनाई देती है और बाहर का दरवाजा एकदम से खुलता है और लाइट बंद हो जाती है। वो सारे घबरा जाते हैं और पुलिस को फोन करने के लिए भागते हैं, लेकिन तभी वीडियो खत्म हो जाती है। इन सभी वीडियोस का नाम अजीब से नंबर्स और अल्फाबेट्स की तरह दिखाई देता है, जिनको कि Reddit user George the hamster ने डिकोड करने की कोशिश की थी। सेकंड प्लेलिस्ट में से वीडियोस के टाइटल का मतलब था वेयर is your daughter. कई लोगों का मानना है कि ये या तो कोई हैक्स या चुराई हुई फुटेज है या फिर कोई एक्टिंग चल रही है, लेकिन आज इन तीन लोगों का पता चला नहीं है। क्या आप इनके बारे में जानते हैं? मर रहा नासा का साइंटिस्ट। कभी कभार कॉस्मिक जोक सभी के लिए भारी पड़ जाते हैं, जैसे कि एक यूट्यूब चैनल नासाजियम 108 की dying NASA scientist shows how to neutralise an alien video में आपको दिख रहा है। इस वीडियो में इसके टाइटल से मिलता जुलता कुछ भी नहीं है, बजाय उसके ये 45 सेकंड की वीडियो है जिसके अंदर एक इंसान जो कि एक बकरी का मास्क पहनकर आया है, कुर्सी से बंधी हुई औरत के साथ खड़ा हुआ है।
ये मास्क पहना हुआ इंसान अपने बड़े से पंख को खोल देता है, जिसके अंदर अजीब तरह के नाम, नंबर और सिंबल बने हुए हैं। साथ ही इस वीडियो में ये दिखाया गया है कि कुर्सी से बंधी हुई औरत बड़ी मुश्किल से भागने की कोशिश करती है और फिर ये वीडियो एक लोकेशन और बाइबल के रेफरेंस के साथ खत्म हो जाती है। ना तो मुझे इस वीडियो में कोई गेम दिखी और ना ही इस वीडियो का कोई सर पैर लगा। इस वीडियो के अंत में दी हुई लोकेशन असल में लक्षद्वीप की है, जो कि इंडिया के बिल्कुल नीचे है और लक्षद्वीप का संस्कृत मतलब होता है छोटे छोटे हजार आइलैंड्स। दी गई बाइबल की लाइनें कुछ इस तरह से हैं।
Experiencing within the pod became corrupt.
ये चैनल काफी सारी अजीब तरह की वीडियोस डालता है, जिसमें या तो एलियन होते हैं या फिर नासा के बारे में बताया गया होता है या फिर मौत के बारे में बात की जाती है।
As far as I know, has never been uh, seen.
Into death row. I mean, if you can be not.
इंटरनेट पर लोगों का मानना है कि ये चैनल मजाक के तौर पर कॉमेडियन ड्यूकन ट्रसले ने बनाया था। The Eric Harris girl. हम सभी ने ऐसे लोगों के बारे में सुना है जो कि अजीब अजीब हरकतों की वजह से जेल में रहे हैं, लेकिन आज हम जानेंगे ऐसी लड़की के बारे में जो कि कुछ ज़्यादा ही पागल थी। इंटरनेट पर इस लड़की को द एरिक हैरिस गर्ल के नाम से जाना जाता है, इसलिए इसने अपने हाई स्कूल के शूटर एरिक हैरिस के लिए प्यार जताते हुए खूब सारी वीडियोस बनाई, जिसके अंदर उसने अपने प्यार के लिए अच्छी बनी हुई कस्टमाइज चीज़ें दिखाई, जिसमें कि कप और तकिए भी थे। इन सब में से सबसे ज़्यादा अजीब वीडियो तो वो है जिसमें ये पूरी वीडियो में सिर्फ Eric Harris rocks my world बोलती हुई नजर आ रही है।
Eric Harris rocks my world.
अजीब बात तो यह है कि ना इस वीडियो में उसने अपना नाम बताया और ना ही नीचे कुछ लिखा। और जैसा कि हमेशा से होता आया है, एक रेडिट यूजर ने आखिरकार इस वीडियो के बारे में जांच पड़ताल करने के बाद पता लगा लिया कि ये लड़की कौन है। सियाका मोरी ने इस लड़की, जिसका नाम लिन एन गुसिटी था, उसके सारे सोशल मीडिया अकाउंट के बारे में पता लगा लिया और इसके बाद पता चला कि इस औरत का प्यार सिर्फ वीडियो तक ही नहीं था। लड़की हैरिस के पीछे इतनी पागल है कि ये अपनी तस्वीरें उसकी तस्वीरों के साथ फोटोशॉप भी करती थी। यहाँ तक कि इसने हैरिस के साथ एक नकली मैरिज सर्टिफिकेट भी बनाया हुआ था। अगर कोई भी इंसान इन चीज़ों को देखेगा तो उसको भी लगेगा कि भैया शायद इन दोनों के बीच में बहुत प्यार था। लेकिन आपको मैं ये चीज़ बता दूं कि हैरिस की मौत से पहले इस लड़की ने कभी उससे बात नहीं की थी। लगता है भैया प्यार के साथ साथ लोगों की पागलपंती की भी कोई सीमा नहीं होती। Sitting and smiling dot com. आखिरकार हम एक ऐसे मोड़ पर आ ही गए हैं जहां हमें लोगों को सिखाना पड़ेगा कि हंसते कैसे हैं। <laughs> लगता है शायद ये लड़का लोगों को यही सिखाने की कोशिश कर रहा था। तो मिलिए बेंजामिन बेनेट से, जो कि sitting and smiling dot com के मालिक हैं। 2014 में बेनेट ने अपने एक घर के कोने में बैठकर हंसते हुए चार घंटे लंबी वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाल दी। उसने इस वीडियो के बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताया और उसकी ये वीडियोस देखते ही देखते इंटरनेट पर धूम मचा देती है। कुछ दिनों के बाद उसने एक और वीडियो डाली जिसमें कि वो बिल्कुल यही चीज़ कर रहा था। हर थोड़े दिन बाद वो अपनी यही चीज़ करते हुए वीडियो बनाकर डाल देता था। कुछ 300 वीडियोस के बाद, जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना, 300। वैसे तो ये आज भी नहीं रुका है। अगर मैं थोड़ी गणित लगा लूं तो मेरे हिसाब से इसने सिर्फ बैठकर हंसते हुए 1200 घंटे बिताए हैं, जो कि लगभग 50 दिन हो गए।
लगता है इसका मुंह स्टील का बना हुआ है। हो सकता है शायद ये किसी तरह की मेडिटेशन हो, लेकिन कोई भी इस तरह की चीज को वीडियो में कन्वर्ट करके यूट्यूब पर क्यों डालेगा भाई? कई लोगों ने इसका इंटरव्यू लेने की कोशिश की, लेकिन किसी भी इंटरव्यू में इसने इस चीज़ के बारे में खुलकर किसी को कुछ नहीं बताया। हे भगवान, सोचिए अगर कोई लड़की से पूछेगा कि तुम अपने फ्री टाइम में क्या करते हो तो इसका क्या जवाब होगा? <laughs> मैं हंसता हूँ, इससे अच्छा तो वीडियो गेम खेल लेता मेरे भाई। मेरी बहन, ये इंटरनेट पर डाली गई सबसे ज़्यादा अजीब व वाहियात वीडियोस में से एक है। इसका नाम मेरी बहन है, जिसके अंदर एक औरत हॉल में कपड़े बदलकर आती हुई नजर आती है और फिर वो रुककर कैमरा की तरफ बिना आंखें झपकाए देखती है। लेकिन सबसे ज़्यादा शौक तो तब होता है जब वो अपने मुंह से एक मास्क उतारती है और अपना असली चेहरा दिखाती है। इसके बाद ये थोड़ा सा खाना खाने के लिए बैठ जाती है और फिर अपना ये वाला चेहरा भी उतार देती है, क्योंकि ये भी एक मास्क होता है। और अब ये ऐसी वीडियो थी जिसने एकदम से तहलका मचा दिया। ये 2012 का एक बहुत ही आम यूट्यूब चैनल था जिसका नाम था रेडर डॉग, लेकिन ये सिर्फ गेम से रिलेटेड चीज़ें डालता था, इसलिए ये तो मुमकिन ही नहीं है कि इस चैनल को बनाने वाले इंसान ने मेरी बहन वीडियो बनाई होगी। कुछ पाँच सालों तक किसी को भी इस वीडियो के बारे में कुछ भी पता नहीं चल पाया था, लेकिन फिर एकदम से एक यूट्यूब का ऐसा चैनल मिला जिसने कि चीज़ों को और ज़्यादा अजीब बना दिया। ये पोस्ट एक यूट्यूब इस्तेमाल कर रही यूज़र जिक चीफ का है। ये एक ऐसी मॉडल है जो कि सिलिकॉन मास्क का इस्तेमाल करके लोगों को चकमा देती है। इनके द्वारा डाली गई वीडियोस कुछ साल पहले से चलती आ रही हैं, लेकिन ये जो मास्क है वो सिर्फ महिलाओं के लिए बने हैं और शायद जापान से आए हैं। जिक चीफ ने कभी भी अपना नाम और असली चेहरा नहीं दिखाया, क्योंकि शायद बेचारी को अपनी बेइज्जती नहीं करवानी थी। लेकिन ट्विटर से हमें पता चला है कि वो अभी भी बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हैं और ऐसी चीज़ें करती रहती हैं। इनकी वीडियोस देखने के बाद तो लगता है भैया कि मुझे नींद नहीं आने वाली। तो दोस्तों, बताई हुई कौन सी वीडियो आपको सबसे ज़्यादा अजीब लगी, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताएं। देखने के लिए शुक्रिया। देखने के।